जय हिंद दोस्तों, आप सभी जानते होंगे कि फिर एक बार भारत कनाडा के बीच माहौल गर्मा गया है और इस बार माहौल इतना गर्म हो चुका है कि भारत ने अपने राजनयिकों को तक कनाडा से वापस बुलाने का फैसला किया। सिर्फ अपने राजदूत नहीं तो भारत में जो कैनेडियन राजनयिक है उन्हें भी भारत छोड़ने की सख्त चेतावनी दी गई है। जी हाँ दोस्तों, कैनेडियन पीएम यानी खालिस्तानियों के PM Justin Trudeau vote bank के लिए इतने पागल हो चुके हैं कि उन्होंने अब भारत से पंगे लेने शुरू कर दिए हैं। पहले तो सिर्फ बातचीत हो रही थी, लेकिन अब खुले तौर पर भारत को टारगेट किया जा रहा है, जिसे भारत बर्दाश्त नहीं करेगा। इसीलिए भारत ने भी कनाडा पे खुले तौर पर एक्शन लेनी शुरू कर दी है। दरअसल इस सब की शुरुआत हुई हरदीप सिंह निज्जर की हत्याकांड की जांच को लेकर। आप सभी जानते हैं कि कनाडा शुरू से भारत पे आरोप लगाता आ रहा है कि निज्जर की जो कनाडा में हत्या हुई उसे भारत ने ही अंजाम दिया है और भारत ही खालिस्तानी लीडर्स को बड़ी शातिर तरीके से मौत के घाट उतार रहा है। यही कारण है कि भारत निज्जर के मर्डर केस में हमें सहयोग नहीं दे रहा। अब इसी बात से बौखला गए और खालिस्तानी प्रेशर की वजह से कल को कैनेडियन सरकार ने सीधे सीधे भारतीय हाई कमिश्नर और डिप्लोमेट्स को पर्सन ऑफ इंटरेस्ट के रूप में लिंक किया है। यानी कनाडा सीधे सीधे ये कह रहा है कि निज्जर की जो हत्या हुई उसमें कनाडा में मौजूद भारत के राजदूतों का ही हाथ था, इसलिए भारत हमें जांच पड़ताल में मदद नहीं कर रहा। जबकि देखा जाए तो कनाडा के पास आज भी भारत के खिलाफ कोई सबूत नहीं। जब ऐसे बेतुके आरोप भारत पे लगाए गए तो विदेश मंत्री जयशंकर साहब ने Canadian प्रेस सेक्रेटरी Kirsten Hillman को लताड़ लगाते हुए ये कहा कि जब आपके पास निज्जर हत्याकांड को लेकर कोई सबूत ही नहीं, कोई गवाह भी नहीं, तो फिर क्यों बार-बार भारत को इन सब में घसीटा जा रहा है? कम से कम एक सबूत तो पेश करो जिससे कि ये साबित हो जाए कि भारत ने ही निज्जर को मरवाया है। जयशंकर साहब ने बड़े तीखे लफ्जों में सेक्रेटरी से कहा कि कनाडा वोट बैंक वाली राजनीति खेलना बंद करे, इससे कोई हल तो निकलेगा नहीं बल्कि हालात और बिगड़ेंगे, जो कि अब बिगड़ भी चुके हैं। आपको भी पता चल चुका होगा कि भारत के विदेश मंत्रालय की ओर से जानकारी दी गई है कि उन्होंने भारत में रह रहे छह कैनेडियन राजनयिकों को निष्कासित कर दिया है, जिनके नाम Stewart Ross, Patrick Hebert, Mary Catherine, Lane David, Adam James और पाउला और जुएला है। ये सभी भारत में एज अ कैनेडियन डिप्लोमेट के तौर पर काम कर रहे हैं और उन्हें 19 अक्टूबर से पहले पहले भारत छोड़ने को कहा गया है। साथ ही भारत ने कनाडा में मौजूद अपने राजनयिकों को भी वापस बुलाने का फैसला किया। यानी जस्टिन की एक गलत स्टेटमेंट की वजह से आज भारत कनाडा के संबंध लगभग खत्म होने के कगार पे पहुंच चुके हैं और इसका कनाडा पे काफी बुरा असर पड़ेगा, क्योंकि भले ही हायर एजुकेशन के लिए कनाडा फेमस हो, लेकिन रोजमर्रा की चीजों के लिए कनाडा काफी हद तक भारत पे ही निर्भर रहा है। सो कनाडा की असल बर्बादी अब शुरू होगी और भारत सरकार ने तत्काल कनाडा को मुंह तोड़ जवाब देते हुए एकदम सही फैसला लिया, क्योंकि आज अगर इन गोरों को नहीं बोलते तो कल को ये भारत पे गंभीर आरोप लगाने से भी पीछे नहीं हटते। और वैसे भी हमारे राजदूतों को कनाडा में कोई सुरक्षा नहीं दी जा रही, इवन पुलिस भी उनकी सुरक्षा में तैनात नहीं रहते, जबकि यहाँ भारत में तो ये सभी डिप्लोमेट्स सीआरपीएफ की कड़ी सुरक्षा में अपना काम करते हैं। तो इतना भेदभाव है कनाडा में हमारे राजदूतों के साथ। ऐसे में आप बताइए, आपको भारत सरकार का ये फैसला सही लगा? नीचे कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दे। और हाँ, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। जय हिंद।